ओके।
ओके, तो हमने अभी तक आ, ये देखा था कि ऐसे क्या क्या कंडीशंस होती हैं या ऐसे क्या क्या कर्म इंसान करता है जिससे हमारे चार्ट में हमको कुछ ऐसा दिखता है कि या yes there is something which has to be pay back, there is something which has to be you know given back to the nature.
हम्म।
तो उसमें कुछ प्लैनेटरी कॉम्बिनेशंस हम देखकर पता लगा सकते हैं कि ये वाला दोष है, इसके लिए रेमेडी है।
हम्म।
मगर मेन बात आती है कि उसको कैसे पहचाने। तो अगर हमको एक जनरल आंसर, हमको एक जेनेरिक एक एक हमारे पास एक शीट है जिसमें हमको पता है कि लगभग फिफ्टी टू सेवेंटी तरीके की हमारे पास हमको पता है कैटेगरी और इतने तरीके के एक एक इंसान से दोष हो जाते हैं जाने अनजाने या उनके एंसेस्टर से हो जाते हैं।
हम्म।
तो वो अगर हमको पढ़ना और समझ में उसको आगे डिकोड करना आ गया और कि हमने जब उसको समझा कि अच्छा ये हमारे पास एक लिस्ट है और हमने उसको मैप कर लिया कुंडली में ये देखकर कि ये वाले प्लानिटरी कॉम्बिनेशन है और हमको वो दिखे, तो हमको पता चल हमको ये पता चल सकता है कि अच्छा ये हमको उपाय देना है और ये इसका तरीका है उस श्राप से बाहर आने का या उस कर्ज या उस डेट से बाहर आने का।
हम्म। हम्म।
तो Lal Kitab मतलब हंड्रेड परसेंट इसको रेमेडी रेमेडियल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें Pending Karma की काफी सारे रूल्स हैं।
हम्म।
मगर जैसा कि मैंने बताया था अपनी पहली क्लास में कि कहीं पर भी ये लिखा हुआ नहीं है कि किसी ऑथर ने लिखा हो कि ये वन लाइनर ऐसा है तो इसका यही Pending Karma होगा, ऐसा कहीं नहीं लिखा है।
हम्म। हम्म। ओके।
हम सिर्फ और सिर्फ जो मेरी रिसर्च है हम उससे इसको समझने की कोशिश करेंगे और जो मैं रूल्स दूंगा उससे उससे जानने की कोशिश करेंगे कि अच्छा ये रूल्स हैं तो ये that could be the possible pending karma और ये मैं इसका हम उपाय देकर <clears throat> इसका कहीं ना कहीं जो श्राप है या कहीं ना कहीं जो इसका Debts हैं वो इसको हम कम कर सकते हैं।
ओके। ओके।
और हमने जैसे बात की थी संचित कर्मा की, हमने बात की थी प्रारब्ध की, तो ये भी टेक्निक हम इसको समझने की कोशिश करेंगे Lal Kitab में कि क्या ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें कहा जाता है कि अगर कोई किसी इंसान ने जन्म लिया है तो उसको वो भुगतना ही पड़ेगा।
हम्म।
तो ये बात सच है, विधि का विधान है, जो है जो लिखा है वो होकर ही रहेगा।
हम्म।
मगर जैसा कि कहा जाए कि प्रेयर्स अगर जेन्युइन है, रियल है और अगर क्षमा याचना की जाए, प्रेयर्स की जाए तो आपको डेफिनेटली उससे छुटकारा मिलता है।
हम्म। हम्म।
ये मेरा ऐसा मानना है। दुनिया का ऐसा कोई भी कर्ज, ऐसी कोई भी चीज नहीं है जिसका निदान नहीं है। क्षमा प्रार्थना से और अपनी गलती को मानने से, अपने जाने अनजाने जो हमसे गलती हो जाती है उसको एक्सेप्ट करने से चीजें सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट कम हो जाती है।
हम्म। हम्म।
और इतना भी हो जाए तो भी क्या कमी है। हंड्रेड परसेंट दुख झेलने से तो अच्छा है कि फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भगवान ने हमको जो कर्म दिया है एक्सरसाइज करने के लिए, तो क्या बुराई है अगर हम उसको मतलब अच्छे अच्छे भाव से करें, तो क्या बुराई है उसको करने में।
करेक्ट।
तो हम इसलिए मैं यहाँ पे वर्ड नहीं बोल रहा हूँ उपाय, इसलिए मैं यहाँ पे वर्ड नहीं बोल रहा हूँ रेमेडी, क्योंकि जब हम बात करते हैं रीडिंग के कॉन्टेक्स्ट में या पढ़ने के कॉन्टेक्स्ट में करते हैं किसी सब्जेक्ट को, तो हम बात कर सकते हैं उपाय, बट जब हम बात करते हैं स्पिरिचुअलिटी की, हम जब बात करते हैं क्षमा याचना की, हम बात करते हैं जब कर्मा की, तो इस ये बातें किताबी टेक्स्ट से बहुत ऊपर हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए ज्योतिष को जानने के लिए जब ज्योतिष पढ़ लिया जाए तो कोशिश करना चाहिए कि उससे ऊपर एलिवेट किया जाए, उन चीजों को समझा जाए, स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट में समझा जाए।
हम्म।
हर चीज का जवाब सारी पौराणिक कथाओं में है, रामायण में है, महाभारत में है, गीता में श्री कृष्ण भगवान ने बहुत कुछ बताया है। <clears throat> और आप जितने भी पुराण पढ़ेंगे, शिव पुराण, विष्णु पुराण, आप जितने भी पढ़ेंगे उन सब में अगर कहीं कुछ गलती हुई है, कहीं कोई श्राप है, कहीं कोई प्रॉब्लम है, तो उसके मुक्ति के समाधान भी लिखे हुए हैं। बट यही है कि हाँ, वो जर्नी थोड़ी लंबी हो सकती है, उसका इमीडिएट नहीं हो सकता, उसका मान लीजिए कोई तुरंत रेमेडियल मेजर्स, मगर हो सकता है समय लगे, किसी को हो सकता है छह महीने लग में उसकी जो प्रेयर है भगवान सुन ले, उसकी फरियाद किसी की हो सकता है एक साल में सुन ले, किसी की दो साल में सुन ले, किसी की पांच साल में सुन ले, मगर करना चाहिए। उसका कारण क्या है कि जब भी कोई दशा में कोई व्यक्ति परेशान चल रहा होता है, वो कोई भी दशा हो सकती है, जब परेशान चल रहा होता है तो उस वक्त <clears throat> वो परेशानी में क्या होता है कि वो शॉर्टकट भी तलाशने की कोशिश करता है, कहीं ना कहीं वो भगवान से अपना टच भी भूल जाता है, और वो कहीं ना कहीं ये भी उसको दिमाग में शायद नहीं रहता है कि एक आने वाली एक अच्छी दशा है, अगर मैं उसके लिए स्टेज अभी ही सेट कर लूं तो मेरी आने वाली दशा अच्छी हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके लिए ज्ञान, मार्गदर्शन, एक गुरु का साथ होना, गुरु की ब्लेसिंग्स होना बहुत जरूरी है, जो बताए कि देखो अभी समय कष्ट भरा है भी, मगर इस समय में अगर तुम थोड़ा सा अपना किलर इंस्टिंक्ट रखें, थोड़ा सा फाइटिंग एक अप्रोच रखें और स्पिरिचुअल रहें, पूजा पाठ करें, गरीबों की सेवा करें, माँ बाप की सेवा करें, तो कहीं ना कहीं आने वाला जो समय है वो अच्छा हो सकता है।
हम्म।
क्योंकि इस समय को निकालने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि अपने आप को सरेंडर कर दो भगवान की सेवा में, गरीबों की सेवा में, माँ बाप की सेवा में सरेंडर कर दो, और भगवान ने चाहा तो कहीं ना कहीं ये जो कर्ज है इस समय पे चल रहा है, इसकी मुक्ति इसी समाधान से, ये जो आप कर रहे हैं उससे मिल जाए और अगली वाली दशा अच्छी हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो जैसे कि हमने लिख रहा है, हम बात कर रहे हैं एक्टिवेशन ऑफ कर्स, तो एक्टिवेशन ऑफ कर्स आपने देखा होगा कि कभी-कभी ऐसी दशा आ जाती है जिसमें सारा कुछ बदल जाता है, इक्वेशंस, आदमी अर्श से फर्श पे पहुंच जाता है, ठीक है।
हम्म। हम्म। Correct, correct, correct.
तो एक होते है दशा को समझ के हम एक्टिवेशन देखें, एक होता है जो कि वैदिक ज्योतिष में एक कॉन्सेप्ट है, ट्रांजिट भी लगा सकते हैं दशा के अलावा।
हम्म। हम्म।
On top of that there is also one of the technique.
hmm.
एक टेक्निक और भी है, वो Lal Kitab में ही है, वो है Varsh Phal.
हम्म।
तो Varsh Phal देख के भी पता लगाया जा सकता है कि आने वाले समय में कि कहीं कोई कर्स एक्टिवेट तो नहीं होने वाला, तो क्या हम अपने आ, अपने आप को या अपने क्लाइंट को क्या हम उस चीज के लिए आगाह कर सकते हैं, क्या उसको हम सेंसिटाइज कर सकते हैं, कहीं ना कहीं कुछ बता सकते हैं कि भाई ये डूज एंड डोन्स हैं, ये आप ना करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो <clears throat> ये भी एक बहुत अच्छी बात ही है, बहुत अच्छी बात है। किसी गलत कार्य को करने से रोकना भी तो उस एक्टिवेशन जो कर्स हो रहा है वो कहीं ना कहीं वो हो ही ना।
हम्म। हम्म।
तो वो मैं वो मैं आपको सिखाऊंगा, वो मैं आपको सिखाऊंगा कि कौन कौन ऐसी क्या क्या चीजें होती हैं जो हमको नहीं करनी चाहिए, <clears throat> जिससे हमको दिख रहा है कि भाई आने वाले समय में ये हो सकता है, नेटल चार्ट में ये प्रॉमिस दिख रहा है तो ये ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो हम क्या ऐसे कार्य हैं जो ना करें और क्या ऐसे कार्य हैं वो ज्यादा से ज्यादा करें, ताकि अगर वो कुछ ऐसी विपत्ति, कोई ऐसी आपदा, कुछ ऐसी सिचुएशन आने वाली है तो हम उसके लिए तैयार हैं। तो वो मैं आपको सिखाऊंगा इस इस कोर्स में कि कैसे कैसे हम उसका भी इलाज या उसको हम देख सकते हैं, एक्टिवेशन ऑफ कर्स को हम कैसे देखें, उसकी क्या निशानियां हैं, वो कब हो सकता है, है ना, उसकी निशानियां क्या क्या हैं और उसका उसको दुरुस्त करने के क्या तरीके हैं, तो वो हम सब इसमें सीखेंगे।
ओके। ओके। हम्म।
अब जब हम बात करते हैं उपाय देने की बात करते हैं, तो जैसे सबको पता है, मतलब लोग इसको थोड़ा नेगेटिव कॉनोटेशन में लेते हैं कि इसको बोलते हैं उपाय की किताब है और टोटकों की किताब है।
हम्म। हम्म।
तो जब उपाय की बात करते हैं तो आप अगर देखेंगे तो जीवन में किसी कोई भी विद्या हो या गुरु जब कोई भी समाधान बताते हैं बिना ज्योतिष के भी, जब हम हमारे जो गुरु होते हैं, हम गुरु के पास जाते हैं, कोई भी समस्या होती है तो वो बताते हैं, चाहे वो ज्योतिष कहीं ना हो, कोई ऐसे ही हो, मिलने गए हो और हमने कोई अपनी समस्या बताई हो, तो आप <clears throat> ये देखिए कि जब Lal Kitab की बात करते हैं तो Lal Kitab को इसलिए बोला जाता है टोटकों की किताब क्योंकि कहीं ना कहीं उसके उपाय बहुत हद तक लोगों के दिमाग में है कि वो तामसिक होते हैं, क्योंकि उसके अलावा दो उपाय भी और होते हैं और भी दो तरीके की रेमेडियल मेजर्स होते हैं कि उन उनको भी करके आप कहीं ना कहीं वो रिलीफ ले सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो जैसे राजसिक और सात्विक, तो तीन तरीके के तीन तरीके से उपाय को समझा जाए, तामसिक, राजसिक और सात्विक। तो अगर आपको तीनों ही पता है तो अच्छी बात है, आप तीनों तीनों में से जो आपको बेस्ट लगे आप अपने लिए भी कर सकते हैं, क्लाइंट को भी बता सकते हैं, जिसमें उनको कंफर्टेबल हो वो बता सकते हैं, तीनों में से जो ठीक लगता हो वो बता सकते हैं।
ओके। हम्म।
क्योंकि कई बार क्या होता है कि अगर आप कुछ बोलेंगे कि पानी में बहाने का कोई उपाय बोलेंगे और वो बोले कि मैं तो अब्रॉड में रहता हूँ तो यहाँ तो कोई ऐसी कोई आ, मेरे आसपास कोई रिवर है नहीं, कोई ऐसा रिवर नहीं है जिसमें करंट हो और वो फ्लो कर रही हो और यहाँ तो छोटे छोटे अगर पॉन्ड्स हैं तो उसमें डालने कोई मतलब नहीं है, ठीक है, या मैं तो कहता हूँ कुछ भी नहीं है तो फिर कैसे करेंगे हम वहां पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं लिमिटेड ना हो जाए हमारी जो समाधान है, तो उसके अलावा क्या क्या हो सकते हैं, क्योंकि हमको क्या करना है, हमको देश काल पात्र समझना है।
Correct.
अगर हमें दो चीज समझ ली Lal Kitab में, एक देश काल पात्र और एक कालपुरुष कुंडली, क्योंकि कालपुरुष कुंडली इसमें इतनी डेप्थ में है, इतनी डेप्थ में है कि एक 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 सिचुएशन के बाद जाके वो थोड़ी समझ में नहीं आती, थोड़ा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, क्योंकि कालपुरुष कुंडली को इतना इतना संशोधन किया है Lal Kitab ने, इतना संशोधन किया है कि इतना वो किसी भी विद्या में नहीं है।
Correct. Correct. Hmm.
इसको बहुत ज्यादा उन्होंने संशोधन किया है और एक एक टाइम के बाद जाके वो थोड़ा समझ से बाहर हो जाती है और वो समझ में भी नहीं आती कि कैसे उसको समझा जाए, क्या किया जाए।
Okay. Hmm.
तो मैंने कोशिश ये की है कि मैं सिंपल वे में, ग्राफिकल प्रेजेंटेशन में, रूल्स बाय रूल्स समझाकर उसको आप आप लोगों को दूं ताकि आपको समझ में आए कि ये रूल्स ऐसे हैं, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि सिर्फ <clears throat> स्टेटमेंट लिखी हुई है और वो एक एक प्रेजेंटेशन, पिक्टोरियल ग्राफिकल प्रेजेंटेशन नहीं है तो आपको समझ में नहीं आएगा।
Hmm.
तो कोशिश मैंने ये की है कि आपको देशकाल पात्र का कॉन्टेक्स्ट समझाऊं, राजसिक, सात्विक, तामसिक रेमेडी की इंपॉर्टेंस समझाऊं, कब किस जगह कहाँ पे कौन सी देनी है और कैसे कालपुरुष कुंडली को समझा जाए।
Hmm.
तो आ, अब हम बात करेंगे कालपुरुष कुंडली की।
Okay.
अब ये है हमारे सामने एक ब्लैंक चार्ट कालपुरुष कुंडली।
Hmm.
अब ब्लैंक इसलिए है, आ, ये मान के चलते हैं <clears throat> कि Lal Kitab में जो पहला घर है उसमें हमेशा वो मान के चलते हैं कि मेष राशि है, और फिर उसके बाद दूसरे घर में वृषभ है, तीसरे घर में मिथुन और चौथे घर में कर्क, फिर सिंह और कन्या और तुला, ऐसे करके पूरी कुंडली को मानते हैं कि वो फिक्स साइन कर दिए कि ये साइन फिक्स है
Hmm. Hmm. करेक्ट.
कि किसी भी जातक की कोई भी लगन हो, चाहे वो वृषभ लगन हो, मिथुन लगन हो, कर्क लगन हो, मगर वो ऐसे नहीं मानते, वो ये ऐसे मान के चलते हैं कि जो भी लगन है उसको वो मान के चलते हैं वो एरीज लगन ही है, और प्लैनेट को वो एज इट इज ही रहने देते हैं, प्लैनेट को चेंज नहीं करते हैं, वो बस ये मानते हैं कि ये एरीज लगन की ही कुंडली है।
Hmm. Hmm. Correct. Hmm.
अब ये हमने यहाँ पे डाल दिया, यहाँ पे साइन, पहले घर में एरीज, दूसरे घर में वृषभ, तीसरे घर में मिथुन, ऐसे करके हमने बारह घरों में ये राशि हमने डाल दी।
Hmm. Correct.
अब हमको पता चल गया कि यहाँ पे ये राशियां हैं, मगर इसको Lal Kitab ने इतना इतना डीप समझाया है कि पहला घर इस घर की जमीन है, पहला घर इस ग्रह की पक्का घर है, पहला घर इस इस घर में डेबिलेटेड ये वाला प्लेनेट होता है।
Hmm. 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 Hmm.
मतलब इतना उन्होंने संशोधन किया है, इतना इतना संशोधन किया है कि वो रूल्स बहुत ज्यादा हैं, वो रूल्स बहुत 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 ज्यादा हैं।
Hmm.
तो शुरू में थोड़ा सा ओवरवेलमिंग होगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा, मगर धीरे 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 जब जब जैसे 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 आप आगे बढ़ते जाएंगे तो चीज आपको समझ में आती जाएंगी।
Hmm.
तो इतना डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि सबसे अच्छी बात यह है कि हमको ये पता है कि हमें सिर्फ और सिर्फ कालपुरुष कुंडली के साथ ही खेलना है और कुछ नहीं है।
Correct.
तो ये एक <clears throat> बहुत अच्छी बात है कि कालपुरुष कुंडली से ऊपर कुछ नहीं है। कालपुरुष कुंडली को ध्यान में रखना है, उतने जितने मैं रूल बताऊंगा उतना ध्यान में रखना है, बस उससे ऊपर कुछ नहीं है।
Correct.
अब एक एग्जाम्पल के तौर पे जैसे ये कुंडली है, ठीक है, आप देखेंगे तो ये जो लेफ्ट हैंड पे जो कुंडली है वर्गो कन्या लगन की है।
हम्म। हम्म।
चौथे घर में देखेंगे केतु है, पांचवें घर में शनि मंगल जुपिटर है।
हम्म।
तो ऐसे ये राशियां यहाँ से चल रही है, पहले घर लगन से कन्या फिर तुला। और आप राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो हमने कालपुरुष कुंडली बनाई है, हमने एज इट इज प्लैनेट को यहाँ पे उठा के यहाँ रख दिया है एज इट इज, जो जिस घर में था।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
और हम ये मान के चल रहे हैं कि पहले घर में एरीज राशि है, हम ये मान के चल रहे हैं कि पहले घर में <clears throat> मेष राशि है, दूसरे में वृषभ है।
करेक्ट।
देखिए हमने लिख दिया यहाँ पे कि पहले घर में मेष राशि, दूसरे में वृषभ, तीसरे में मिथुन। हमने सिर्फ और सिर्फ प्लैनेट्स को ऐसे रखा है और हमने बस हम ये मान के नहीं चल रहे हैं कि पहले घर में कन्या लगन, हम ये मान के चल रहे हैं कि पहले घर में मेष लगन ही है। यहां तक कोई doubt? Hello,
Okay okay, sorry sir, वो कोई डोर डोर पे आया था। हाँ ठीक है, ठीक।
okay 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 okay, <clears throat> यहां तक कोई डाउट सोनिया जी?
नहीं नहीं नहीं।
ओके। अब पहली चीज,
ओके।
जैसे कि हम सामने देख रहे हैं कि
हम्म।
कौन सा प्लेनेट किस घर में उच्च का होता है <clears throat> Lal Kitab के हिसाब से, Lal Kitab के हिसाब से, ठीक है।
हम्म। ओके। ओके।
अब पहले घर में क्योंकि मेष राशि आती है तो सूर्य जो होते हैं मेष राशि में उच्च के होते हैं, ठीक है, सिंपल है, यहां तक सूर्य एग्जॉल्टेड होते हैं पहले घर में, हमको लिखा हुआ है हमने।
हम्म। हम्म।
दूसरे घर में वृषभ राशि आती है, चंद्रमा उच्च के होते हैं वृषभ राशि में, तो हमको पता है दूसरे घर में चंद्रमा उच्च के होते हैं। तीसरे घर में राहु, जहां पे जेमिनी यानी मिथुन राशि आती है।
हम्म।
चौथे घर में बृहस्पति, जहां पे कर्क राशि आती है। पांचवें घर में कोई ऊंच नीच का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, जहां पे लियो राशि होती है, यहाँ पे कोई उच्च का नहीं है, कोई नीच का नहीं है। छठे घर में बुध उच्च का होता है और राहु उच्च का होता है छठे घर में।
हम्म। ओके। ओके।
सातवें घर में शनिदेव उच्च के होते हैं क्योंकि यहाँ पे लिब्रा साइन आता है, ठीक है।
हम्म।
एट्थ में भी कोई एज सच उच्च का नहीं होता, यहाँ पे अगर नीच का कोई होगा भी तो चंद्रमा होगा, जो हम आगे वाली स्लाइड में देखेंगे, ठीक है। और नौवें घर में केतु उच्च का होता है, दसवें घर में मंगल, ग्यारहवें घर में अगेन यहाँ पे कोई भी उच्च और नीच का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता इलेवेंथ हाउस में, ठीक है।
ठीक।
और बारहवें घर में केतु उच्च का होता है और शुक्र उच्च का होता है। तो ये हमने कुछ कुछ प्लैनेट की प्लेसमेंट को देख के समझा कि कहाँ पे कौन से प्लैनेट उच्च के होते हैं, ठीक है।
ओके। ओके। हम्म।
और देखिए एक इलेवेंथ हाउस में, ठीक है, हम आगे वाले स्लाइड में देखेंगे जब हम बात करते हैं नीच के प्लैनेट की, यानी डेबिलेटेड प्लैनेट की बात करेंगे तो
हम्म। सर नाइन्थ में केतु होता है क्या उच्च का?
हाँ हाँ नाइन्थ में केतु उच्च का होता है, बिल्कुल।
केतु। ओके।
इसलिए होता है, इसलिए होता है क्योंकि ये बृहस्पति का घर है और केतु इनके चेले होते हैं।
का घर है, हाँ। हाँ।
तो जो जो चेले होते हैं, डिसाइपल होता है, जो शिष्य होता है अपने गुरु के घर में आके, वो उसको एक अच्छी वाइब्स मिलती हैं, वो अच्छा फील करता है, वो सफोकेटेड फील नहीं करता वो।
उच्च। हम्म हम्म,
और देखिए अगर यहाँ पे केतु उच्च का है तो राहु फिर वहां पे थर्ड में क्यों उच्च का? क्योंकि राहु के लिए ये जो जेमिनी साइन है फ्रेंडली साइन है।
ओके।
इसलिए कई बार आपने देखा होगा कि अलग अलग जगह ये बोला जाता है कि मतलब आ, राहु को बोला जाता है कि वो मरकरी के दोनों घरों में मतलब अच्छा बताता है, बताया जाता है, एक तो जेमिनी में और एक वर्गो में, यानी छठे घर में।
हम्म।
अब राहु को एक दो जगह और भी अच्छा मान लिया जाता है। राहु को बोलते हैं कि आ, वो एक्वेरियस राशि में भी अच्छा होता है, यानी कि इलेवेंथ हाउस बोले या या बोले एक्वेरियस राशि, तो कई कई जगह बोला जाता है, वैदिक ज्योतिष में भी बोला जाता है, है ना।
हम्म।
और क्योंकि आपने पढ़ा होगा वैदिक ज्योतिष में एक लाइन यूज होती है, शनिवत राहु, आपने आपने पढ़ा होगा, और कुजवत केतु, यानी कि शनि, यानी जो राहु है वो शनि की तरह बिहेव करता है और जो केतु है वो मंगल की तरह बिहेव करता है।
हम्म। ओके। मंगल।
इसलिए राहु को कुछ लोग जो शनि की मूल त्रिकोण राशि है एक्वेरियस, उसमें भी अच्छा मानते हैं कुछ लोग, है ना।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
और राहु <clears throat> को बुध के घरों में अच्छा मानते हैं, तीसरे और छठे घर में, ठीक है।
हम्म। ओके।
अब बात करते हैं घरों के पक्के घर, तो ये कौन कौन से किसके पक्के घर हैं? तो पहला घर सूर्य का पक्का घर है, दूसरा घर बृहस्पति का पक्का घर है, तीसरा घर मंगल का पक्का घर है, क्योंकि यहाँ के वो उनको थोड़ा पराक्रम और वेलर शो करना अच्छा लगता है, क्योंकि थर्ड हाउस होता ही वेलर का है और मंगल इज अ कारक ऑफ वेलर, तो थर्ड हाउस में ये अच्छा फील करते हैं कि भाई मैं पराक्रम वाले घर में हूँ।
हम्म।
चंद्रमा की जो कर्क राशि है वो चौथे घर में आती है, तो चंद्रमा का ये अपना पक्का घर है।
हम्म।
बृहस्पति जो होते हैं अपने मित्र सूर्य के घर में आते हैं, तो ये ये इस यहाँ पर भी अच्छा महसूस करते हैं कि भाई मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ, ये मेरा पक्का घर है, क्योंकि यहाँ पे लियो साइन आता है, सूर्य से इनकी कोई दुश्मनी तो है नहीं, तो उनके घर में आके अच्छा फील करते हैं, ठीक है।
हम्म।
और छठे घर में छठे घर में केतु अपने आप को मानते हैं कि ये मेरा पक्का घर है।
ठीक है।
ओके ओके।
और देखिए पहली वाली स्लाइड में थोड़ा कंफ्यूजन आएगा कि यहाँ पे हम बोल रहे हैं राहु का यहाँ उच्च हो गया और हम यहाँ बोल रहे हैं यहाँ केतु का ये पक्का घर है।
हम्म। कुछ केतु का पक्का घर है।
हाँ, मगर ये क्या होता है, जब हम जब हम कुंडली को दुरुस्त करने की बात करते हैं, जब हम क्लाइंट से बात करते हैं कि भाई आपके जीवन में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, जब क्लाइंट बताता है कि मेरे जीवन में मुझे या तो पुत्र सुख नहीं है या मेरे जीवन में मेरी ससुराल से नहीं बन रही, तब आपको पता चलेगा कि इनका राहु उच्च का है या इनका केतु खराब है या इनका राहु खराब है, क्योंकि केतु होता है पुत्र और ससुराल होता है राहु।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
ऐसी जब आपको कारक याद रहेंगे और आपको उनके निशानियां याद रहेंगी तो आपको पता चल जाएगा कि कुंडली में इनका कौन सा प्लेनेट खराब है।
हाँ।
इसलिए देश काल पात्र को लगाना बड़ा जरूरी है।
हाँ।
जब तक देश काल पात्र को नहीं लगाएंगे आप तो आपको आ, आ, समझ में नहीं आएगा कि उस कुंडली में कौन सा प्लेनेट खराब है और कौन सा सही है।
ओके।
ठीक है, सातवें घर में लिब्रा साइन होता है शुक्र का, और बुध अपने दोस्त के घर में अच्छा फील करते हैं, तो इसलिए बुध को भी यहाँ जगह दी गई कि भाई ये भी आपका पक्का ही घर है। मंगल और शनि को यहाँ पे लिया गया आठवें घर में। अब आठवां घर शनि का आ, क्यों लिया गया? क्योंकि ये मृत्यु का घर है, तो शनि यहाँ का बोला जाता है कि ये इनका हेडक्वार्टर है, यानी जैसे कर्म होंगे ऐसे यहाँ पे इंसान को आ, मतलब सजा बोलो या पुण्य बोलो या उस कर्म का फल बोलो वो देते हैं, क्योंकि ये यहाँ पे एक तरीके के जल्लाद का काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
ये यहाँ पे जज भी बोला जाता है इनको, ये हेडक्वार्टर है तो ये कहते हैं कि मैं यहाँ जज हूँ मैं। और इनके दो आ, इनके एक्चुअली एजेंट होते हैं राहु केतु, ठीक है, याद रखिएगा, ऐसे Lal Kitab में बोला जाता है राहु केतु इनके एजेंट होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और <clears throat> जो केतु होता है वो हमारी साइड का होता है, हमारे लिए लड़ता है वो, और राहु जो होता है वो दूसरी पार्टी के लिए हमारे अगेंस्ट में लड़ता है वो, यानी प्रोसिक्यूशन साइड से कौन होता है राहु, और हमारे डिफेंडिंग साइड से होता है केतु।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी हमारे अच्छे कर्मों को वो बताएगा शनिदेव को कि भाई इस जातक ने अच्छे काम किए हैं तो भाई इनको कष्ट कम दिया जाए या दिया ही ना जाए।
हाँ। हाँ।
राहु बोलेगा नहीं इन्होंने ऐसा किया तो इनको जो है दंड दिया जाए, ठीक है।
हम्म।
अब मंगल इसलिए क्योंकि यहाँ पे मंगल की स्कॉर्पियो राशि आती है,
हम्म।
मंगल इसलिए क्योंकि ये ये शमशान का घर है, तो शमशान के घर में क्या होता है, शमशान में चिता तो जलेगी, तो चिता होता है मतलब मंगल, अग्नि, जो कोयले हैं उसके अंदर, जो जो उसके अंदर लकड़ी है वो है शनि,
हम्म। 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 हम्म।